आज मैं आपको फिस्ट कड़ी का रेसिपी बताने जा रही हूँ यह रहा आपका कातला फिस्ट जो मैंने बड़े साइज में बजार से कड़वा के ली आई हूँ आप मैं इसे मेरिनेशन करने जा रही हूँ यह बोल में डालने की वाद इसमें मैं पहले हल्दी डाली फिर इसमें थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर फिर थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमग बस इसे में हलकी हातों से इसे रांड करके कि पूरा फिस में मसाला अच्छी तरह मिक्स हो जाए आप इसे में दस मिनट के लिए छोड़ दूँगी अब मैं कडाही को चड़ा दी हूँ जो गरम हो चुकी अब मैं इसमें सरसो का तेल डाल रही हूँ फिस को फ्राई करने के लिए जो तेल थोड़ा सा जादा ही लगेगा आई ये तेल डालने के बाद इसे पूरा गरम होने चाहिए अब ये तेल पूरा ही हाई फ्लेवर में गरम हो चुका आप गैस को कम करके जो फीस मेने पहले से करके रखी हूं इसे में डाल रही हूं शाषा थाने के अब ये डालने के बार दो तीन मिनट हो चुकी है आप में इसे फल से ये करना है उलट रही हूं अ उलटने के बार आप इसे ध्यान रखिएगा फ्रक लाल तक साइब करना ब्राउन तक साइब करना है आप यह फिस्क रिस्क ब्राउन हो चुकी है आप मैं इसे एक साइड निकालके रख ले रही हूँ और आगे का जो प्रोसेस से रह करूँ हूँ आप मैं फिस्कड़ी के ग्रेवी बनाने जा रही हूँ जो इसका यह मसाला हो गया आपका प्याज का पेष्ट लहसून का पेष्ट है आदरक का पेष्ट धनिया पत्ता और यह रही कटी टमाटर जो मैंने फिस्ट फ्राइब की थी वो तेल बच्ची हूई उसी में में ग्रे जाएगी एक सेज पत्ता, उसके बाद ये रहा प्याज का पेश्ट, ये रहा आपका लेहसुन का पेश्ट, ये रहा आपका अद्रक का पेश्ट, आपने एक चमत जीरा पौडर, एक चमत धन्या का पौडर, हल्डी, और ये रही लाल मिर्च का पौडर, जो आपको जैसा तीखा पसंद है, और उसके बाद ये रही आप नमक, स्वाद अनुसार, आप इसे में खलकी आच पर पांच मिनट तक फ्राई करूंगे, पांच मिनट फ्राई होने के बाद ये देखिए आपका मशाला, आप उसके बाद जो मैं कटी हुई टमाटर डाल रह धनिया पता, आप इसे दो से तीन मिनट तक और फ्राई करने हैं बस, ये देखिए आपका मसाला बहुत अच्छी तरह फ्राई होती के लिए जो तेल भी छोर रही है, आप इसमें में एक से दो कप पानी डालूंगे, आप इसमें एक अच्छी उबाल आने के बाद मैं इसमें फिस डालूंगे, ये देखिए ग्रेवी अच्छी तरह बॉयल हो रही है, आप मैं इसमें जो पहले फ्राई किया हुआ, रटाल रही हूं मचले, आप इसे डालने के बाद आप गैस को बंद कर दीजिए, थोड़ा अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक आज सब्काई जरूर कीजिए